नमस्ते, मेरा नाम Dr Prerna Gupta है। मैं एक इनफर्टिलिटी और ivf स्पेशलिस्ट हूँ। मैंने अपनी पढ़ाई AIIMS New Delhi से करी है और मैं दिल्ली में कार्यरत हूँ। आज मैं आपसे बात करूंगी ICSI प्रोसीजर के बारे में। हम जानेंगे कि ये IVF से क्या अलग होता है और इसकी ज़रूरत क्या होती है, ये कब किया जाता है। तो सबसे पहले ICSI है क्या? ICSI का फुल फॉर्म होता है Intracytoplasmic sperm injection. मतलब हम एग्स में स्पर्म्स को इंजेक्ट कर रहे हैं। नॉर्मली जब IVF का प्रोसेस किया जाता है, मान लीजिए आपकी ट्यूब्स में ब्लॉकेज है या फिर आपके नंबर ऑफ एग्स कम है या फिर कोई और कारण जिसमें हमें हस्बैंड के कोई इश्यूज नहीं है और हम IVF कर रहे हैं, स्पर्म्स की क्वालिटी एंड क्वांटिटी दोनों नॉर्मल है, उस केस में हम एग्स एंड स्पर्म्स को साथ में छोड़ देते हैं एंड we feel कि स्पर्म्स खुद जाकर एग्स को फर्टिलाइज करेंगे। लेकिन अगर हस्बैंड के स्पर्म्स में कुछ इश्यू है, आइदर उनके काउंट कम है, मोटिलिटी कम है या फिर मॉर्फोलॉजी मतलब बनावट में कोई फर्क है, तो ऐसे केस में Intracytoplasmic sperm injection किया जाता है। मतलब एक स्पेसिफिक मशीन में एग्स के अंदर स्पर्म को इंजेक्ट किया जाता है ताकि फर्टिलाइजेशन हो। तो male infertility most common reason है जिसके लिए ICSI किया जाता है। सेकेंडली, जो पेशेंट azoospermia के स्पर्म हैं, जिनके स्पर्म्स नहीं हैं और उनके स्पर्म्स हमने कोई टेस्टिकुलर स्पर्म प्रोसीजर से निकाले हैं, टीजा या टीजी या पीजा करके हमने वो स्पर्म्स निकाले हैं, तो ये स्पर्म्स नॉर्मली फर्टिलाइज नहीं कर सकते और ऐसे केस में भी हमें ICSI करना पड़ता है। इसके अलावा भी अगर आपको अनएक्सप्लेन्ड इनफर्टिलिटी है, आपकी ड्यूरेशन ऑफ इनफर्टिलिटी लॉन्ग है, आपके बाकी किसी टेस्ट में, ट्यूबल टेस्टिंग में, नंबर ऑफ एग्स में और स्पर्म एनालिसिस किसी में भी कोई इश्यू नहीं आया है, तो भी हम ICSI करते हैं, because हम मानते हैं कि शायद कि एग्स एंड स्पर्म जुड़ के बच्चा नहीं बना पा रहे, फर्टिलाइजेशन में प्रॉब्लम है, तो अगर हम ICSI करेंगे तो pregnancy रेट्स इंप्रूव करेगी। इसके अलावा और इंडिकेशन जो ICSI की होती हैं वो होती हैं कि अगर मान लीजिए पेशेंट के प्रीवियस साइकिल जो IVF में है उसमें पोर फर्टिलाइजेशन देखा गया है, फेल्ड IVF साइकिल है, तो ऐसे केसेस में भी हम नेक्स्ट साइकिल में ICSI का प्लान कर सकते हैं। और लास्टली, क्योंकि एडवांस्ड एज, अगर एज ज़्यादा बड़ी है वुमेन की, तो एग में कई बार जो उनकी आउटर लेयर होती है जोना, वो थिक हो सकती है और उसकी वजह से फर्टिलाइजेशन में प्रॉब्लम हो सकती है। ऐसे में भी ICSI करा जाता है। और जो फ्रोजन एग्स हैं कि आपके हमने एग्स फ्रीज कर रखे थे और उन एग्स को प्लान, अ, यूज करके हम बेबी करने वाले हैं, तो तब भी ICSI करा जाता है। तो ICSI जब इंडिकेटेड होता है तो ज़रूरी होता है, तभी फर्टिलाइजेशन होगा, तभी अच्छे एम्ब्रियो बनेंगे। लेकिन हर केस में ऑल ICSI, मतलब कि हर बार ICSI करने से pregnancy रेट्स बढ़ जाती हैं, ऐसा नहीं है। ऐसा काफ़ी स्टडीज़ में देखा गया है कि उससे pregnancy रेट्स में इंप्रूवमेंट नहीं होता। तो जहाँ ज़रूरत है वहाँ पर ICSI एसेंशियल है।
ICSI की वजह से बच्चे में कोई प्रॉब्लम नहीं आती, बच्चे में ऐसा नहीं होता कि इसकी वजह से बच्चे में कोई इश्यूज आ सकते हैं या एग्स खराब हो सकते हैं। अगर एक अच्छे एम्ब्रियोलॉजिस्ट अच्छे से ICSI कर रहे हैं तो प्रेगनेंसी रेट्स काफ़ी इंप्रूव कर सकती हैं। तो होपफुली मैंने आपके ICSI के बारे में जो क्वेश्चंस हैं उनका सवालों का जवाब ज़रूर दे दिया होगा। ऐसे ही कुछ आपके अगर सवाल हैं तो हमें ज़रूर लिखिए, मेल करिए या फ़ोन करिए। आप इस चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए ताकि हमारे वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। Thank you, धन्यवाद।